Hello friends, welcome back to my channel easy cooking with Shalu and beauty hacks में आपका सबका स्वागत है। तो आज मैं बस आप लोगों से अपने कुछ एक्सपीरियंस, अपनी कुछ भावनाएँ आप सबके साथ में शेयर करने वाली हूँ। I know कभी कभी अपने कंटेंट जो कि मेरा कुकिंग और ब्यूटी हैक्स शेयर करने का है, उसे हटके मैं वीडियो बना लेती हूँ। मेरे ख्याल से ये कुछ गलत नहीं होता है। ज़्यादातर मोस्टली I mean eighty percent या एटी टू नाइन्टी परसेंट तो मेरे उसी कं, अपने कंटेंट से रिलेटेड ही होते हैं। लेकिन इवन मैं कहीं गई और वहाँ के कुछ अच्छे कैप्चर्स मुझे मन किया मैं रिकॉर्ड करके आप सबको से शेयर करूँ, क्योंकि अभी मेरे पास इतना टाइम नहीं है और मेरे पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा मोबाइल फ़ोन्स या एक्स्ट्रा कैमराओं की कमी है, जिसकी वजह से मैं कोई और चैनल अभी स्टार्ट नहीं कर सकती। अब क्योंकि मैं हाउस वाइफ हूँ तो घर के काम, बच्चों को देखना, ये सब के साथ में मैं अभी इतना नहीं हो पाई हूँ कि बहुत सारी चीज़ें एक साथ कर लूँ। कोशिश कर रही हूँ, मैं कोशिश कर रही हूँ बहुत जल्द मैं अपना स्टडी से रिलेटेड भी एक चैनल बनाने वाली हूँ जिसकी मैं स्टडी करती हूँ। बेसिकली मैं उसी चीज़ में एंटर करती हूँ जिसकी कम से कम मुझे sixty to seventy percent knowledge है कि कोई मुझसे कुछ पूछे, कोई डाउट्स रखे तो मैं क्लियर कर सकूँ। ऐसे ही नहीं कुछ भी उठा के चैनल बना दिया। आप लोग भी ध्यान रखिए, अगर आप चैनल बना रहे हैं या नहीं बना रहे हैं, आप रियल लाइफ में भी जो काम कर रहे हैं तो उन कामों पे ज़्यादा फोकस करिए जो आप बेहतर कर सकते हैं, जिनकी आपको अच्छी समझ है। और अगर नहीं है फिर भी करना चाहते हैं तो पहले उनकी समझ लीजिए, पहले उन्हें सीखिए, उनके बारे में नॉलेज गेन कीजिए, उसके बाद आप जो चाहे कीजिए, करने को आप कुछ भी कर सकते हैं। तो बेसिकली मेरा भी मोटिव यही रहता है कि कभी-कभी मैं किचन रिलेटेड टिप्स आप लोग के साथ शेयर कर लेती हूँ कि खाने में जो छोटे-छोटे से बदलाव या छोटे-छोटे से जो नहीं कभी-कभी गड़बड़ हो जाते हैं, हम कैसे सुधार सकते हैं, इसके लिए भी मैंने वीडियोस बनाए हैं, आप लोगों ने देखे भी होंगे। वैसे काफ़ी आप लोग का सपोर्ट मिल रहा है, thankful, I am very thankful to all of you for that. तो आज मैं जस्ट आप लोगों से बस ऐसे ही थोड़ा सा कुछ दिनों से थोड़ा सा मतलब इतना सा फील बेटर नहीं हो रहा है, ऐसे मैं अपना बहुत ख्याल रखती हूँ और आई मीन अपनी तारीफ़ नहीं करूँगी, लेकिन स्ट्रांग भी हूँ और चीज़ों को टैकल करना आता है, सिचुएशन को हैंडल करना आता है, तो ये ऐसे ही नहीं आता है। एज अभी मेरी बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन बहुत कम भी नहीं है। मैं मैरिड हूँ, बच्चे हैं, हर तरह के छोटे बड़े उतार चढ़ाव भी काफ़ी देख चुकी हूँ। शादी को मेरा बहुत टाइम हो गया है।
और घर वालों का अच्छा सपोर्ट रहता है, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे साथ में। तो आ, आ, मैं बस आप लोगों से यही शेयर करने चाह रही हूँ कि आ, आप कोई भी आ, बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं, बहुत सारे जो है डिप्रेशन में चले जाते हैं, फ्रस्ट्रेट होने लगते हैं छोटी छोटी बातों को लेके, छोटी छोटी बातों को लेके। मैं बस ये कहना चाहती हूँ कि होता है लाइफ में बहुत सारी चीज़ें हमें मिलती हैं, बहुत सारी चीज़ें हम चाहते हैं, जो हम जिनके लिए हम बहुत कोशिश करते हैं, हम दिल जान से कोशिश करते हैं, दिन रात कोशिश करते हैं, जिनमें से हम उनमें से काफ़ी कुछ अचीव कर लेते हैं, बहुत कुछ अचीव नहीं कर पाते हैं। तो जो कुछ हम अचीव कर लेते हैं वो हमें खुशी भी देता है, लेकिन थोड़े टाइम के लिए। सीधी सी बात है ना, जो चीज़ हमें नहीं मिलती उसकी तलब ज़्यादा रहती है। सबके साथ है, मेरे साथ भी है। मुझे भी बहुत बुरा फील होता है जब कोई चीज़ मुझे नहीं मिलती और मैंने उसके लिए बहुत दिल और जान से कोशिश की होती है, आ, हर मुमकिन कोशिश की होती है, लेकिन ईमानदारी के साथ में मैंने किसी के साथ गलत नहीं किया होता है और आ, मेरी पूरी कोशिश रहती है। I hope आप लोग भी इसी तरह से हर कोशिश कीजिए। सब कुछ पाने की इच्छा रखना अच्छी बात है, कोशिश करना और अच्छी बात है, हासिल करना तो मतलब किस्मत के धनी हैं आप। अगर आपने जो चीज़ चाही वो आपको मिल गई, आसानी से जो चीज़ें मिल जाती हैं ना, उनकी हम रिस्पेक्ट नहीं कर पाते हैं, कद्र नहीं होती है। ये एक ह्यूमैनिटी है, ये एक नेचर है ह्यूमैनिटी का कि जो चीज़ हमें आसानी से मिल जाती है, बहुत सारी चीज़ें सामने से चल के हमारे पास आ जाती हैं तो हमें खुशी होती है, ऐसी बात नहीं है, हम बहुत खुश होते हैं थोड़े टाइम के लिए कि अरे वाह, मुझे तो ये बिना मांगे मिल गया और काफ़ी अच्छा है। I mean थोड़े टाइम बाद, अगर थोड़े टाइम तक मैं इसका फॉलो करती या करता जो भी है और इसके लिए कोशिश करता तब ये मिलती तो मतलब मुश्किल होती, लेकिन आसानी से मिल गई। थोड़े टाइम तक तक हम खुश रहते हैं, उसके बाद हम ऐसे उसको ऐसे साइड में कचरे की तरह फेंकने लगते हैं, अरे यार मतलब ठीक है, हाँ मिल गया था, हो गया हो गया, इस तरह से। मतलब नहीं, ये गलत बात होती है। अगर बहुत अच्छी चीज़ें आपको आसानी से मिल जाती हैं तो बस आप तो मतलब घड़ी घड़ी ऊपर वाले को thank you बोलिए कि आपको बिना मेहनत के ही अच्छी चीज़ मिल गई। लेकिन ये एक ह्यूमैनिटी का, जैसे कि मैंने बोला, नेचर होता है, आसानी से मिली हुई चीज़ों की कद्र नहीं होती। और जिन चीज़ों के लिए हम बहुत भाग दौड़ करते हैं, बहुत हाथ पैर मारते हैं, हर तरह की कोशिश करते हैं, वो चीज़ हमें मिल जाती है तो थोड़ी सी हम उनकी लंबे समय तक रिस्पेक्ट भी करते हैं, कद्र भी करते हैं, काफ़ी संभाल के भी रखते हैं। तो आ, मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि आप भी आ, सब लोगों का होता है कुछ ना कुछ उन्हें चाहिए, मिलता जाता है, फिर और कुछ चाहिए, वो भी मिल गया, फिर आगे और कुछ चाहिए। मतलब इच्छाएं तो यही है कि हमारी चिता पर जाकर ही ख़त्म होती हैं, पता नहीं उसके बाद भी होती हो या नहीं, आगे का पता नहीं।
तो आ, हमारी इच्छाएँ जो है कभी ख़त्म नहीं होती, जो हमें मिल जाता है वो आ, हमें जो है बहुत खुशी भी देता है, जो हमें बहुत जद्दोजहद के बाद मिलता है वो ज़्यादा खुशी देता है, जो हमें नहीं मिल पाता सबसे ज़्यादा वो दुख देता है। तो उसके बाद कोई कोई इंसान जिस जिसने उसके लिए दिल और जान से मेहनत की हो, लॉयल्टी के साथ मेहनत की हो, हर ईमानदारी रखते हुए मेहनत की हो, वो चीज़ नहीं मिलती ना तो मतलब इंसान टूट जाता है। आ, मतलब कभी कभी उसका मन करता है कि मैं क्यों हूँ, ज़िंदा क्यों हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, क्या कर रही हूँ, मतलब दोनों हो सकते हैं। तो टूट जाता है, बिखर जाता है, तो कोई बात नहीं, आप अपनी ताकत खुद बनिए और जो है अपने आप को संभालिए। अगर आप सिंगल हैं, मतलब आप मैरिड नहीं हैं, उसके तब आप बिखर रहे हैं तो थोड़ा मुश्किल होता है खुद को संभालना, क्योंकि तब हमारे आगे पीछे ऐसा कोई होता नहीं है पेरेंट्स के अलावा। लेकिन एक ह्यूमैनिटी है कि इंसान थोड़ा सा जैसे जैसे बड़ा होता जाता है और बड़ा होता जाता है, मैरिज की उसकी एज हो जाती है, तो थोड़ा सा पेरेंट्स की तरफ लगाव रहता है। ऐसी बात नहीं है, पेरेंट्स से बढ़ के कभी कोई नहीं होता और होना भी नहीं चाहिए, लेकिन थोड़ा सा हम उनके बारे में उस टाइम पे नहीं सोच पाते हैं जिस टाइम पे हम सिर्फ अपने बारे में सोच रहे होते हैं कि नहीं अब मैं जी नहीं पाऊँगा या जी नहीं पाऊँगी, या मुझे वो चीज़ नहीं मिली, या मैं वो नहीं कर पाया, वो मेरा गोल था मैं अचीव नहीं कर पाया या नहीं कर पाई, बस मेरी लाइफ का कोई मतलब नहीं है। नहीं, उन लोगों को बहुत मुश्किल होती है उस टाइम पे संभलना। बहुत सारे लोग संभल भी जाते हैं, लेकिन जो पहले वो होते हैं जितने एक्साइटेड थे, जितने खुश रहते थे, जितने वो हर काम को बढ़ चढ़ के करते थे, बाद में नहीं हो पाता है। बहुत सारे चेंजेस आ जाते हैं बाद में, ना वो मुस्कान होती है चेहरे पे, ना किसी काम को करने की उतनी उत्सुकता होती है। और जो लोग मतलब मैरिड हैं, बच्चे बच्चे हैं और कोई भी है, हस्बैंड या वाइफ, तो वो लोग थोड़ा एक दूसरे के लिए झुक जाते हैं, नहीं नहीं यार मैं ऐसा करूँगा या करूँगी, तो बच्चे हैं उन्हें कौन देखेगा, हस्बैंड है या वाइफ है, उन्होंने अब तक हमारा साथ दिया है, हम उन्हें ऐसे नहीं छोड़ सकते। तो हमारे हमें तब वो लोग रोक लेते हैं कि नहीं नहीं, थोड़े टाइम तक वो भी टूटते हैं भाई, इंसान होते हैं वो भी, उनके अंदर भी दिल होता है, वो भी टूटते हैं, वो भी फ्रस्ट्रेट होते हैं, डिप्रेस्ड भी हो जाते हैं, तो वो संभाल लेते हैं अपने आप को। मैं तो कहती हूँ कि चाहे आप मैरिड हैं नहीं हैं, आप संभालिए अपने आप को, संभलना बहुत ज़रूरी होता है। लाइफ सबको एक ही बार मिलती है, करने को काम इतने हैं तो क्या हुआ, एक चीज़ आपको नहीं मिल पाई तो क्या हुआ। ज़िंदगी एंड तब तक नहीं होती है जब तक हम ज़िंदा हैं। जब तक हम ज़िंदा हैं ना हमारी लर्निंग पावर एंड होती है, ना हमारी लाइफ लाइफ स्टाइल एंड होती है, सॉरी, ना हमारी लाइफस्टाइल एंड होती है, कुछ भी एंड नहीं होता। आप जहाँ खड़े हैं, जिस जगह खड़े हैं, वहीं से एक नई शुरुआत कर सकते हैं। उसी टाइम से आप थोड़े टाइम अपने आप को संभालिए, अपने आप को बैलेंस कीजिए, कुछ दिन, कुछ चाहे तो महीने ले लीजिए, अपने आप को दीजिए और अपने लिए सोचिए, अपने बारे में सोचिए, अपनों के बारे में सोचिए कि अब आप जो हुआ, जो आपने चाहा नहीं मिला, जो आप करना चाहते थे या आप कोई पोस्ट पाना चाहते थे, आ, कोई आपका फ्रेंड जो बिछड़ गया आपसे, कोई भी एक्स वाई जेड, कोई भी प्रॉब्लम वो आपको नहीं मिली, आपने बहुत मेहनत कर ली, बहुत हर दिल और जान से मेहनत कर ली। वैसे तो कहते हैं कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, ऐसा है, एटी परसेंट ये बात सच है। अगर आप किसी चीज़ के लिए दिल और जान से ईमानदारी से कोशिश करते हैं तो वो चीज़ आपको ज़रूर मिलती है। ये एक परसेंट मान लीजिए कि नहीं मिल पाई, तो इसका साफ मतलब ये है कि वो आप उस चीज़ के लिए नहीं बने थे, आप उस चीज़ के लिए नहीं बने थे, वो चीज़ आपकी नहीं थी इसलिए आपको नहीं मिली। सीधी सी बात है। आगे कोशिश करिए, पहले तो आपके पास जो है उसके लिए thank you बोलिए गॉड को कि काफ़ी है आपके पास। बहुत लोगों के पास इतना भी नहीं होता है जितना आपके पास है। अगर आप और आगे बढ़ना चाहते हैं, इससे भी ज़्यादा करना चाहते हैं, तो कोशिश करिए ना। अभी किसने आपको रोका हुआ है? आप खुद अपने आप में इतनी बड़ी ताकत हैं, खुद अपने आप में इतनी बड़ी शक्ति है, हाथ पैर सलामत हैं, आंखें सब सलामत है आपका, तो आप एक नई शुरुआत वहीं से कर सकते हैं। और यकीन मानिए, फिर मेहनत करिए। देखिए, बिना मेहनत के, बिना जो है जद्दोजहद के, बिना अपनी नींद गवाए, अपना चैन गवाए, कोई चीज़ अगर हासिल हो भी जाती है ना, तो मैंने बताया उसकी कोई कद्र नहीं होती, कोई कद्र नहीं होती। इसलिए छोटी से छोटी चीज़ के लिए थोड़ी मेहनत करिए, करना सीखिए, ज़रूरी होता है अगर आपको दिल से खुशी और सुकून चाहिए तो। और इसी जो है रास्ते पर चल के आप दूसरों को भी ये नॉलेज दे पाएंगे। भाई जो चीज़ आप खुद गेन करेंगे तो आप दूसरों के साथ कॉन्फिडेंस के साथ एक्सपीरियंस होल्डर के रूप में आप उससे डिस्कस कर पाएंगे, उसे समझा पाएंगे, उसे सिखा पाएंगे। जब वो चीज़ आपने कर ली होगी तब आप किसी को वो नॉलेज दे पाएंगे, वरना आप कुछ भी बोलेंगे सामने वाले को लगेगा अरे ऐसे ही बोल रहा है और जो है कोई इसकी बातों का मतलब नहीं है। बातों का मतलब होता है, लेकिन तब जब आपको उसका मतलब समझ में आए, जब आप उसका मतलब जानते हो, तो सामने वाले पे आपका एक होता है ना, एक वेल लर्नर, वेल लर्नर पूरी संपूर्णता से सीखा हुआ व्यक्ति, और एक होता है जिसको अभी ज़्यादा कुछ नहीं आता। दोनों की बात करने का अंदाज़ अलग होगा, सामने वाले पे दोनों का इम्प्रेशन एकदम अलग अलग पड़ेगा। सामने वाला कितना भी मूर्ख व्यक्ति क्यों ना हो, ज़रा सा भी वो समझ रखता होगा ना इंसान की, वो समझ जाएगा कि किसकी बात में दम है, किसकी पॉइंट्स में जो है ज़्यादा ताकत है, किसके पॉइंट्स ज़्यादा काम कर रहे हैं, वो समझ जाएगा। वो बिना आपके बारे में पूरा जाने हुए वो समझ जाएगा कि ये इंसान इस इंसान से बेहतर जानकारी रखता है। पहले अपनी प्रेरणा बनिए, अपनों की ताकत बनिए, अपनी ताकत खुद बनिए, उसके बाद आप जो चाहें वो कर सकते हैं, ज़िंदगी की नई शुरुआत कहीं से भी कर सकते हैं। और जो है कभी भी अपने आप को किसी से भी कम आंकने की ज़रूरत नहीं है, आप कहीं से कम नहीं है। हर आ, मतलब सुना भी होगा आ, आप लोगों ने कि ऊपर वाले की बनाई हुई हर रचना अपने आप में विचित्र है, अपने आप में संपूर्ण है, हर किसी के अंदर अलग अलग क्वालिटी है, सेम नहीं होती हैं सबके, दो कोई एक दूसरे के जैसा नहीं होता, लेकिन हर कोई अलग है, हर किसी के अंदर अलग अलग बेहतरीन क्वालिटीज़ हैं। तो अपने आप को कभी कम आंकने की ज़रूरत नहीं है। कोई अगर आपको नीचा दिखाए, उसको इस तरह से जवाब दीजिए बिना उसकी जो है बेइज्जती किए। अपने हम किसी की बेइज्जती नहीं करके डरते नहीं हैं किसी से, हम अपने संस्कारों का मान रखते हैं। हम बहुत अच्छे से आ, सामने वाले को सम्मान देते हुए अपनी बात बहुत अच्छे से रख सकते हैं और अपना अपमान किए कराए बिना भी। दोनों बातों का ख्याल रखना है, हमें अपना अपमान भी नहीं होने देना, सामने वाले का करना भी नहीं है। इससे हमारे संस्कारों का हम मान रखते हैं, जो हमें बचपन से परवरिश मिली है। हम अपने माँ बाप की दी हुई शिक्षा का मान रखते हैं। सबसे पहला स्कूल होता है ना हमारा परिवार, हमें सबसे पहले उसके बारे में सोचना ही चाहिए और उसका मान रखना चाहिए, किसी के साथ गलत नहीं करना चाहिए। अगर किसी के आ, किसी काम में आपने हाथ डाला, अगर वो थोड़ा मुश्किल है, कठिन है करना, तो फिर बहुत सोच समझ के किया कीजिए शुरू, क्योंकि कभी किसी का दिल ना टूटे, किसी के साथ गलत ना हो, और जो है आप अपनी बात को पूरी तरह से पूरा करें, इसका ख्याल रखिए, वरना उतना करिए जितना आपके बस में है, उतना करिए जितना आपके बस में है, जितना बस में नहीं है आपको दुनिया की कोई ताकत मजबूर नहीं कर सकती किसी काम कराने के लिए। इतना आप लोग जो है ध्यान रखिए। तो अपने अपने गोल सेट करिए, अपनी दिनचर्या बनाइए। लाइफ का आ, कोई भरोसा नहीं है, लेकिन जब तक है हर दिन का जो है टाइम मैनेज करिए, ये काम हमें करने हैं, किसी के साथ गलत नहीं करना है, और किसी के साथ कुछ प्रॉमिसेस किए हैं या हमने अपने गोल्स बनाए हैं तो उन्हें निभाने की ताकत होनी चाहिए आपके अंदर। मेहनत करनी पड़ती है हर चीज़ के लिए, हर चीज़ के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। अगर आपको वाकई में खुद को हमेशा अच्छा प्रूव करना है। लिमिटेड लोगों से पहचान रखिए, क्योंकि आप सब, बहुत सारे लोगों को खुश नहीं रख सकते एक साथ। ये एक फैक्ट है, रियलिटी है। आप बहुत सारे लोगों को खुश नहीं कर सकते, मर भी जाएँगे तो नहीं कर पाएँगे। इसलिए लिमिटेड फ्रेंड्स रखिए, लिमिटेड जो है लोगों से जान पहचान रखिए, अपने गोल पे ज़्यादा ध्यान दीजिए और किसी के साथ गलत मत करिए। सबसे मेन बात ये होती है कि किसी के साथ आप गलत मत करिए। इन्हीं सारी चीज़ों को जो है मैंने कुछ शब्दों में पिरोया है कि ऊपर वाले से गिड़गिड़ा के सुकून मांगा तो क्या मांगा, ऊपर वा, ऊपर वाले से गिड़गिड़ा के सुकून मांगा तो क्या मांगा। जब तक बिना मेहनत, बिना जद्दोजहद, बिना अपना चैन गवाए आप आपने जो है सुकून नहीं पाया तो आपने कुछ नहीं पाया। सब कुछ आदमी सिर्फ थोड़े से सुकून के लिए करता है कि थोड़ा मन खुश हो हमारा, हम अपने आप में सेटिस्फाइड हों। दुनिया हमारे बारे में क्या सोचती है उससे मतलब नहीं, हम खुद में सेटिस खुद अपने आँखों से आँखें मिलाने के लायक होने चाहिए। तो आज जो है अगर मेरी ये सारी बातें थोड़ा सा भी आपके दिल को छुई हों, किसी एक भी इंसान का मेरी इन सब बातों से भला हो जाए, मुझे बहुत खुशी होगी। चलिए आज का जो है ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ, फिनिश करती हूँ। बस थोड़ा सा आप लोग के साथ में एक motivational स्पीच शेयर करना चाहती थी अपने अनुभवों के साथ में। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। मुझे इतना सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।